तो यही गाइस, आप सभी का मेरे चैनल में फिर से स्वागत है। तो आज हम लोग जा रहे हैं शॉपिंग के लिए। अभी शाम के साथ चार साढ़े चार पाँच छः जो भी बज रहे होंगे, तो हम लोग अभी शाम को निकल रहे हैं और आज हम लोग जा रहे हैं सरोजनी नगर। तो देखते हैं हम लोग आज क्या क्या लेते हैं और मैं आने के बाद दिखाऊंगी, ठीक है, कि मैंने क्या क्या लिया है। तो ये है मेरा छोटू सा पर्स और मैं जा रही हूँ शॉपिंग के लिए। तो अभी हम लोग मेट्रो स्टेशन पहुंच चुके हैं, मेट्रो का वेट करेंगे हम लोग। ये हम लोग की एंट्री हो गई है ऊपर, बिल्कुल मज़ा आ गया है गाइस, मज़ा आ गया है। चार मिनट में मेट्रो आएगा, ठीक है, झूठ बोला तो मार दूंगी मैं। हम लोग का दूसरा मेट्रो भी आ गया जो कि हम लोगों ने चेंज किया है अभी। हम्म तो हम लोग मेट्रो में चढ़ चुके हैं और बगल में कुछ दीदियाँ खड़ी हो के इतना बात कर रही है कि उनकी आवाज़ कानों में चुभ रहे हैं। और यहाँ मम्मी साइड में खड़ी है। और और, और हम लोग पहुँच गए हैं सरोजनी नगर। अब देखते हैं अंदर जाके हमें क्या क्या मिलता है। फ़िलहाल हम लोग जो सोच के आए हैं वही लेने वाले हैं, उससे ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा लेने वाले नहीं हैं। हम्म
इधर पीछे से यहाँ पे चलते ना।
चलो ना, इधर से ही चलते हैं। नरूतो ले लो गाइस, नरूतो ले लो।
हाथ तो उठा।
क्या लेना है मम्मी? ये ये लेना है? क्या लेना है?
यहाँ से निकल।
क्या चप्पल वहाँ मिलता है?
तो किसको चप्पल चाहिए?
मेरे को चप्पल चाहिए, चप्पल, सुंदर चप्पल।
कौन सा चप्पल चाहिए?
ए मामी, ए मामी,
उधर बारिश हो रहा है इधर
ओ बिजली कड़की, बिजली कड़की मम्मी, बिजली कड़की। ओ बारिश हो रही है, बारिश बारिश हो रही है, बारिश।
सूख रहा होगा इधर से उधर टकला रहा होगा। गीला उधर बारिश हो रहा है, गीला हो रहा है।
अरे भाई सभी को जाना है।
तो हम लोग यहाँ से मोमोज लेने वाले हैं क्योंकि मौसम कुछ अच्छा हो रहा है और पीछे मॉल है, पर हम लोग पीछे मॉल से नहीं लेंगे, हम यहीं से लेंगे।
तो आज मैं दिखाने वाली हूँ कि मैंने आज क्या क्या शॉपिंग किया है, ठीक है। तो मेरे इस वीडियो के साथ बने रहना। तो एक ये है, एक ये है, मैंने पूरा एक एक कुर्ता शॉर्ट कुर्ती लिया है और सेकंड वाला ये है जो मैंने लिया है और सेम सेम लिया है, बस ये फूल वाले जो है वो डिफरेंट है और बैग जो है वाइट में ही है, ब्लू। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा इसलिए मैंने लिया। पहले भी था पर वो थोड़ा लॉन्ग में था, तो मेरे को शॉर्ट में चाहिए था, शॉर्ट कुर्ती चाहिए था, इसलिए मैंने शॉर्ट में लिए हैं। और और एक है, और एक दिखाती हूँ। ये वाला जो है ये मेरा थर्ड कुर्ती है और एक बार ऊपर चढ़ के दिखा देता हूँ। ये है, तो ये तीसरा है। मैंने सेम सेम इसलिए लिया क्योंकि बाद में पता नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा। और मुझे ऐसे कुर्ती ना बहुत ज़्यादा पसंद है, ऐसे वाइट हो और उसमें ऐसे धागे से बने रहते ना, मेरे को काफ़ी सही लगता है। पर जो मेरे पास पहले वाला कुर्ती था ना, वो उसका कपड़ा ना थोड़ा मोटा था, पर ये बहुत ज़्यादा पतला है। मतलब क्या ही बोलूँ, मतलब सूती क्या है क्या क्या है मुझे नहीं पता, पर बहुत ज़्यादा पतला है। और जो मेरे पास पहले वाला लंबा कुर्ती था ना, वो थोड़ा मोटा था, वो बहुत ज़्यादा पतला, पर डिज़ाइन इसमें जो फूल वगैरह बने ना काफ़ी अच्छा लगा मुझे, इसलिए मैंने लिया है। और एक मैंने क्या शायद क्या लिया मैंने, हाँ एक मैंने कार्गो जीन्स लिया है जो कि मैंने शायद कहीं तो रखा है। तो ये है मेरा जीन्स। सरोजनी नगर में मैं एक ही शॉप है जहाँ से मेरे को जीन्स लेना पसंद है और ये है जो मुझे पड़ा, मत सुनो रहने दो, आप जाके खुद खरीदना तो पता चलेगा। ऐसा आधे से ज़्यादा लोगों को तो पता ही होगा कि इसका प्राइस क्या ही हो सकता है अभी। और सरोजनी नगर से लिया है तो शायद पता ही होगा आपको। और शॉप नंबर जो है वो वन सेवनटीन है, जो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, जो थोड़ा सा अंदर है। वहाँ पे खरीदना ना मेरे को एक तो मुझे ना संतुष्टि मिलती है, ठीक है, संतुष्टि मिलती है वहाँ से खरीदने के बाद, क्योंकि जैसे चाहते हैं ना वैसे तो मिल जाता है हमें, पर अगर प्राइस पे जाओगे तो कुछ नहीं बोल सकती। प्राइस मेरे लिए थोड़ा ज़्यादा है, पर मैंने लिया क्योंकि वहाँ पे जाने के बाद जो मुझे जो भी कपड़े मिलते हैं ना काफ़ी सही मिलता है मेरे को। और एक तो होता है कि वहाँ पे आप ड्रेसिंग रूम में जो भी चेंजिंग रूम बोलते हैं वहाँ पे जाके आप तो एक तो ट्राई कर सकते हो, और उसके बाद में अगर आ, आप में आता है तो ठीक है, नहीं आता थोड़ा सा भी लूज है तो वो आपको ना खुद फिट करके देते हैं। तो ये वाला चीज़ ना मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कि एक तो होता है ना कभी कभी हम लोग कहीं से भी खरीद लेते हैं, तो
खरीदने के बाद क्या होता है कि वो हमें ना फिट नहीं होता है ना, फिट नहीं होता है तो क्या होता है कि हम लोग अलग से टेलर के पास जाते हैं और उनको अलग से समझाते हैं कि भैया ये ये यहाँ से इतना कम करना है, इतना से इतना सिलना है ना, ये सब हमें बताना पड़ता है। तो वहाँ पे क्या होता है कि अगर आप में ना थोड़ा सा भी मतलब ढीला हो रहा है तो वो आपको ना खुद करा के देते हैं और उसके कोई चार्ज नहीं होता है, बस आप जो सामान खरीद रहे हो उसी के चार्ज होते हैं। तो ये चीज़ ना मेरे को वहाँ का बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और जो कपड़ा बेचते हैं ना वो तो मेरे को काफ़ी सही अच्छा लगता है उनका। तो मैं हमेशा उसी दुकान से लेती हूँ। और अगर आपको भी जीन्स खरीदना है तो आप भी उस शॉप नंबर पे जा सकते हैं। शॉप नंबर है एक सौ सत्रह सरोजनी नगर, आप जा सकते हैं। मेरे को इसका कपड़े की क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी और उनका जो कस्टमर के साथ बिहेव करते हैं ना वो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है वहाँ का, और उनका सर्विस तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, संतुष्ट हूँ। आप भी जा सकते हैं वहाँ पे, अच्छे क्वालिटी के कपड़े मिल सकते हैं आपको और बहुत कुछ। तो आप भी जाएं और ख़रीदें और ज़िंदगी के मज़े लें। <laughs> और एक चीज़ है जो कि मैं आपको दिखाना भूल गई हूँ, तो मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने और एक क्या चीज़ लिया है। मेरे को ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। मैं काफ़ी टाइम से सोच रही थी ना कि मैं उस चीज़ को लूँगी, मतलब मैं क्या बताऊँ यार, क्या बताऊँ, उसको मैं किसी के साथ भी पहन सकती हूँ यार, कुछ ही बोलो, एकदम मस्त वाला है वो। मतलब मैं दिखाई देती हूँ, कुछ नहीं बोलती हूँ, ठीक है। ये रहा, ओके उल्टा दिखा रही हूँ। ये है आ, मेरा मस्त वाला चप्पल बोल सकती हूँ। बहुत महंगा चप्पल मेरे लिए, बाकियों के लिए नहीं। बाकी लोग अमीर है तो उनके लिए सस्ता होगा, पर मेरे लिए बहुत ज़्यादा महंगा है, ठीक है। तो इतने इतने दाम का चप्पल पहनना <laughs> ठीक है, उतना भी गरीब नहीं हूँ यार मैं, ठीक है। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और हाँ, इसका प्राइस है, इसमें तो लिखा है कि एक रुपये कम चार सौ रुपये। एक रुपये कम ही क्यों किया है ना, एक रुपये कम ही क्यों किया इन्होंने, चार सौ ही लिख देते, साफ सीधी बात। इंसान को ना घोंचू बनाने के लिए ये सब किया जाता है ना। पर इन्होंने जब मैं शॉप पे गई और जब खरीदा ना तो बहुत कम में मिला, जैसे कि ढाई सौ रुपये में मेरे को मिल गया था। और जब मैंने इसको पहन के देखा ना, इतना सॉफ्ट, इतना मतलब क्या बताऊँ, ऐसा लग रहा था ना मैं जो रुई में पैर रखते ना, रुई के ऊपर ऐसा पैर रखते, वैसा फील हो रहा था मेरे को। फिर उस टाइम पे तो मैंने जूता पहना हुआ था, तो फिर मैंने मम्मी से ही ट्राई कराया। मम्मी का थोड़ा पैर मेरे से छोटा है, तो मम्मी को मैंने बोला कि मेरे से मतलब अपने से थोड़ा बड़ा वाला साइज का लेना। तो हम लोगों ने ऐसे लिया।
उसके बाद में बस मैंने वीडियो ना नहीं दिखा पाई वहाँ पे क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ था ना। मैंने बताया जैसे आपको कि सरोजनी नगर है तो सरोजनी नगर में भीड़ कम होना मुश्किल वाली बात है, तो हम लोगों ने ज़्यादा वीडियो बनाया नहीं, खास वीडियो बनाया नहीं, तो बस हम बस ये लेके आए। और ये चप्पल भाई साहब इतना मतलब इतना सॉफ्ट है ना, मतलब ऐसा लगता है कि मैं रुई पे पैर रख के चल रही हूँ, और मज़ा आ जाता है। ओके, तो मैंने बस यही लिया है, तीन कुर्ती, एक जीन्स, एक चप्पल, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा अगर शॉपिंग करने का शौक है कम पैसे में तो आप सरोजनी नगर जा सकते हो। ऐसे मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, सबको ही पता है, पूरे भारत में सभी को पता ही होगा। सरोजनी नगर के तो चर्चे इतने ज़्यादा होते हैं कि पूछो मत। तो बस मज़े लें। तो आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं नए व्लॉग में नई तरीके से नए चीज़ों के साथ। ओके, नई चीज़ों के साथ। मैं नहीं हो नहीं हो सकती, मैं पुरानी ही रहूंगी। <laughs> बस अपने आप को थोड़ा सा अपग्रेड कर सकते, क्या बोलते हैं, अपडेट करते हैं ना, वही कर सकते हैं। तो हम मिलते हैं आपको नए। और एक चीज़ और एक चीज़ ओके और एक चीज़ था, अगर आपको मेरा ये वाला व्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसा लगा, ठीक है, ये वाला व्लॉग मेरा। और आपको मेरे तीनों कुर्ते में से, तो जो तीनों शॉर्ट कुर्ती है उनमें से कौन सा वाला अच्छा लगा वो भी बताना। और और बस इतना ही, ठीक है, ज़्यादा कुछ नहीं करना। और बाय।